मेरे प्यारे दोस्तों जब भी आप किसी लाचार से दिखने वाले भिखारी को सड़क पर देखते हैं तो आपको उसकी सिचुएशन पर तरसा जाता है और आप बड़े दयालु हो उठते हैं और अपनी जेव से पैसे निकाल कर उसे दे भी देते हैं और आपको लगता है कि अपने बड़ा ही पुन्य का काम किया है लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता दोस्तों कई बार हमारी दरिया दिली कुछ ऐसे भिखारीयों को बढ़ावा देती है जो शायद भिखारी होते ही नहीं हम आपको आज यही बताने वाले हैं तो मेरे प्यारे दोस्तों बने रहे हैं प बेल आइकन को प्रेस करके आल का उप्शन जरू सलक कीजिए। दोस्तों सबसे पहले सड़क पर पड़े इस इंसान को देखिए। जिसे देखकर किसी के भी मुझ से निकल जाएगा कि ये बेचारा कैसी जिन्दगी जी रहा है। लेकिन दोस्तों आप दोखा मत खाईए। ये आदमी पहले तो कुछ दिनों तक यूँ ही भीक मांगता रहा। लेकिन कुछ लोगों को इस पर शक हुआ। कि ये ऐसा सच में नहीं है बलकि ये तो सिर्फ नाटक कर रहा है। फिर कुछ लोगों ने इसके ड्रामे की पोल खोलने का फैसला किया और कैमरे में इसे कैद कर लिया। उसके बाद क्या हुआ आप खुद देखिए। जब इस अंजान आदमी ने इस भिकारी को उठने को कहा। तो देखिए किस तरह से ये किसमत का मारा भिकारी अपने पैरों पर खड़ा हो गया। क्योंकि इस भिकारी को इस आदमी के डंडे का बड़ा डर लगा। पहले ये बैठता है, फिर दोनों पैर पर खड़ा हो जाता है। मानो इस भिकारी को किसी बाबा ने मंतर फूग दिया हो और ये सड़क पर ही चमतकार का साक्षी बन गया हो। दोस्तों जड़ा इस चीनी भिकारी से मिलिए। ये टायर लगी पट्री पर खुद को खीचता हुआ लोगों से भीक मांग रहा था। एक बारी से एक आदमी ने अपने साथ बस में ट्रैवल करते देखा था। उसे ये भिकारी संदिक दे लगा। तो ऐसे में उसने इसकी तफ्तीश करने का फैसला कर लिया। और जब उस शक्स ने उसकी पैंट को जबरन खीचा तो उसकी बाद क्या हुआ उसे देखना बेहत दिल्चस्प था। दोस्तो अब इस आदमी से मिलीए। ये कैसे सडक पर रेंग रेंग कर भीक मांग रहा है। लेकिन कुछ समय बात देखिए। आराम से नोट गीन रहा है। इतने पैसे तो धन्ना सेठ भी एक दिन में नहीं गिनते। क्यों दोस्तो सही कहाना। उसके बाद ये अपना बोरिया बिस्तर बांध कर किसी आम इनसान की तरह चला जाता है। दोस्तो अक्सर हम राह चलते इन भीकारी को देखते हैं और कुछ पैसे देकर आके बढ़ जाते हैं। और अगले दिन भी हम ऐसा ही करते हैं। हम ये सोचते ही नहीं कि ये भीकारी आकर क्यों दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं। और हमारी इसी दान गिरी का फाइदा ये भीकारी उठाते हैं। दोस्तो जरूरत मंद लोगों को देना बहुत अच्छी बात है। पर कई बार ऐसा होता है कि कुछ जरूरत मंद लोगों को ना देकर हम दान उन लोगों को दे देते हैं जो शायद इसके पात्र ही नहीं। सड़कों के बीचों बीच बेठे इस आदमी से मिलिये। आते जाते लोगों के लिए तो ये भीकारी दया का पात्र है। असल में इसने दो पैंटे पहन रुखी हैं एक पैर को मोड कर इसने पहले एक पैंट पहनी और दूसरी लोगों को दिखाने के लिए कि इसके पास एक पैर ही नहीं है। लेकिन फिर देखिए ये कितने आराम से चलता है जब शरीर इतना अच्छा भला है तो ये कमा कर क्यों नहीं खा सकते। इस बारे में आपकी क्या राय है। दोस्तो इस वीडियो को आप देख पा रहे हैं कि कैसे एक आदमी अपनी पत्नी और चार चोटे बच्चों के साथ सडक पर खुद को घसीट घसीट कर चल रहा है। और लोगों से भीक मांग रहा है। आगिर जिंदकी मिली है तो पेट पालना होगा। लेकिन दोस्तों यहां आप एक बाद जान लीजिए। आप इस भिकारी को पहले दिखाई वीडियो की तरह चाल बाद ना समझे। नहीं नहीं यह कोई असल भिकारी नहीं बलकि महाग चालांग भिकारी है। जहां पहले वाले भिकारी खोदे जालसाजी का जाता है। दोस्तों जब यह वापस घर लोटता होगा तो इसके पड़ोसी तो यही सोस्ते होंगी कि बंदा फैमली को घुमा कर लाया है। दोस्तों अब जेपैं की इस भिकारी बच्चे को देखिए। भीक मांगने का ऐसा नायाब तरीका आपने कभी नहीं देखा होगा यह मासूम सा बच्चा किसी कचुए की चाल चल रहा है मगर असल में तो इसका दिमाग किसी खरगोश की चाल से भी तेज है। बच्चे की चला की देख रहे हैं आप। बड़ा होकर इसका बिलिनियर बनना तो तै समझे। आपको क्या लगता है। दोस्तों चलते चलते रो हमारे समाज के कड़वी सचाई है जो यह बताती है कि हमारे सोसाइटी में आज बच्चों की जिंदगी से कैसे खिलवार हो रहा है। इस बच्चे की सूरत देखकर किसी का भी दिल पिखल जाएगा। लेकिन शायद इसकी मा का नहीं पिखला। दोस्तों दरसल यह औरत अपने बच्चे के इलाज के लिए पैसे मांग रही थी उसका कहना था कि उसके बच्चे को चोट लगी है और उसके पास इलाज के लिए पैसे नहीं है। लेकिन आगे दिखी क्या होता है जब इस बच्चे की इन पट्टियों को खोला जाने लगा तो ये औरत अपने गरीब होने की दुहाई लगातार देती रही और जैसे जैसे पट्टे खुलते गई सच सामने आने लगा बच्चा बिलकुल ठीक था लेकिन यहां सवाल ये था क कि ऐसी भी क्या मलबूरी कि बच्चे की बच्चपने को कमाई का जरीय बना लिया गया डिस बारे ठीक कैसा ही मामलہ एक और सामने आया जहां दो बच्चे भीक मांग रहे थे जिस में वील्चेर पर बैठे बच्चे के दिल में छे दोने की बाद बता कर पैसे जोड़े जा रहे थे वो तो भला हो इन अंकल का जिन्होंने इन्हें पकड़ लिया फिर जो बच्चों ने बताया उसे आप खुद सुन लिजिए ये बच्चे 200 रुपे की देहाडी पर रोज इस तरह के काम को कर रहे हैं और वीलचेर पर बैठा बच्चा बिलकुल ठीक है लेकिन मात्र 200 रुपे के लिए उसे सारे दिन अपने गर्दन को टेड़ा करके बैठना रहता है जिस उम्र में बच्चों को नई नई चीजों का ज्यान पाना होता है उस उम्र में ये चाइल्ड ट्रैफिकिंग के लोग बच्चों को अपने धंदे का मजदूर बना डालते हैं हमारे देश के भविशी के लिए ये जरा भी सही नहीं हो सकता दोस्तो सडक पर लेटे इस बच्चे की हालत देख कर किसी का भी दिल पसीज सकता है लेकिन फिर देखिए बच्चे को पकड़े जाने का डर सताने लगा और वे चीखने लग जाता है दोस्तो जड़ा इस बिखारी को ध्यान से दिखिए जिसमें पल भर के अंदर ही उसकी पोल खुल जाती है दरसल प्लानिंग के तहत ये लड़का बिखारी को भीग देता है फिर उसके पैसे उठाकर भागने लगता है और तभी बिखारी में बोल्ट की आत्मा हा जाती है और वो तेजी से भागने लगता है दोस्तो अफरिका के इस बिखारी से मिली है गुसेल महतर्मा ने इसको रंगे हाथों पकड़ लिया और पट्टी उतारने के दौरानवे बीच बीच में उसे स्टिक से मारती भी जा रही है शायद इस अधिकारी ने महतर्मा को कई बार चूना लगाया था तबी तो वो इतनी भड़क उठी माजूम चहरा और निगाहें फरेवी आपने ये गाना तो सुनाई होगा इस भीकारी बच्चे पर ये बात पूरी तरह ठीक ठीक बैटती है सिपाही ने इसकी चलागी को पल भर में ही खत्म कर दी फिर बेचारे भीकारी को यहां से जाना पड़ा दोस्तो इस शक्स को देखिए जिसने बच्चे के हाथ पर जूट मूट की पट्टी बांद भीक मांगना चालू गर दिया ये भी लोगों की नजर में चड़ा तो इसका जूट पकड़ा गया और लोगों ने जबरन बच्ची की पट्टी को खुलवा दिया इसके बाद ये देखिए कैसे रास्ता नापता फिरा लगे हाथ इने भी देखिए दुनिया में इस जैसा कोई लाचार नहीं होगा आखेर पैर होते हुए ना चल पाने का साहसिक कारिया ये लड़का ही कर सकता है इसके भाई को भी देखिए दोस्तो अब बारी हमारी वीडियो के उस भीकारी से मिलने की जिसकी रोनी की आवाज से किसी को भी रोना आ जाएगा देखिए ये बिचारे कितना लाचार है इसके पास हाथ में एक सर्टिफिकेट भी है जिसे शायद ही अपनी लाचारी का सबूत मान बैठा है इसमी और विल्चेर पर बैठे बच्चे यानी ढोंगी भीकारियों से मिल लीजिए इस बच्चे को लोगों ने मार कर उठाया और फिर ये खड़ा हो गया लोगों ने इसके बाद इसकी तलाशे लिए और सही काम करने की सलाह दी लेकिन अगर इतनी ही समझदारे इन में होती तो ये ऐसा पहले ही न कर लेते दरसल ये बच्चे भीक नहीं मांगना चाते पर कुछ लोग इन बच्चों से भीक जबरजस्ती मंगवाते हैं जो लोग ऐसा करते हैं उन्हें सजा जरूर होनी चाहिए दरसल इसमें इन मासूम बच्चों की कोई गलती नहीं होती ये अपनी हालत से मजबूर होते हैं और क्योंकि इन्हें खाने के लिए रोटी वही बड़े लोग देते हैं और रोटी के बदले वो इसे जो चाहे कराते हैं तो मेरे पैरे दोस्तों आगे से आप जब कभी किसी की मदद करें तो ये तै करें कि वाकई उस इंसान को आपकी मदद की जरूरत है और ऐसे लोगों की मदद करने से बिलकुल पीछे ना हटें जिनको वाकई आपकी मदद की जरूरत है इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ अगले वीडियो में फर मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार